बाबा विश्वनाथ की नगरी बनारस से आप सभी का स्वागत है आपके अपने favourite channel study with team Banaras में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं प्रीवियस ईयर पेपर जो कि KVS 2013 में इंग्लिश के क्वेश्चंस टॉप 15 पूछे गए थे, उनको हम कंप्लीटली इस वीडियो में एक्सप्लेनेशन के साथ डिस्कस करेंगे। ओके, और इसके प्रीवियस वीडियो आपने नहीं देखी तो प्लीज़ जाके आप रिक्वेस्ट है आप उन सभी वीडियोज़ को जाके देखिए ताकि आपको बहुत ही ईजिली समझ में आ जाए सारे जो पैटर्न होते हैं KVS कैसे क्वेश्चंस करता है इंग्लिश के। Okay, so let's see first question क्या कह रहा है कि in each question choose the one word which can be substituted for the given sentences. मतलब जब आप वाक्यांश के लिए एक शब्द पढ़ते हैं ना हिंदी में, ठीक उसी प्रकार से यहाँ पे भी आपको करना है। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन है to mediate between two parties in a dispute. Dispute का मतलब होता है कोई लड़ाई झगड़ा होता है, उसमें कोई अगर मध्यस्थता करता है दो पार्टीज के बीच में, तो इसको क्या कहते हैं? ओके, तो इसको कहते हैं इंटरसीड। ओके, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा कि अगर आप मध्यस्थता करते हैं दो पार्टीज के बीच में, अगर कोई एक डिस्प्यूट हो रही है, लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, तो उसको कहते हैं इंटरसीड। ओके, और इंटरफेयर आपको क्या होता है? हस्तक्षेप करना। ठीक है, हस्तक्षेप करना अलग होता है और इंटरसीड मतलब कि आप जो एक मध्यस्थता कर रहे हैं वो करना अलग होता है। हस्तक्षेप तो बहुत नेगेटिव सेंस में भी ले लिया जाता है, अगर कोई आप काम कर रहे हैं तो बीच में किसी ने अगर इंटरफेयर कर दिया तो वहाँ पे मध्यस्थता नहीं की जा रही, वहाँ पे क्या किया जा रहा है, हस्तक्षेप किया जा रहा है। तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए गलत हो जाएगा और इंटरसीड आपका सही हो जाएगा, option B. Okay, next question number two, a man who hates marriages. Okay, जो व्यक्ति शादी को क्या करता है, बिल्कुल घृणा करता है, हेट करता है कि नहीं भाई मुझे शादी बिल्कुल नहीं पसंद नहीं है, बिल्कुल I hate marriages, तो वो होता है मिसोगोमेस, गोमिस्ट। ठीक है, मिसोगेमिस्ट होता है इसे कहते हैं। और देखिए बाइगोट मतलब होता है बिल्कुल कट्टरपंथी। कट्टर मतलब जानते हैं ना, जो धर्म के प्रति बिल्कुल एकदम अपने जो इस्लाम धर्म है, हिंदू धर्म है, हम बिल्कुल इसके कट्टर हैं, तो उसको कहते हैं बाइगोट। और विडोवर क्या होता है, तो जैसे विडो मतलब कि विधवा, तो उसी प्रकार से जो विडोवर होता है, विधुर इसको कहते हैं, जो जिनके पति सॉरी जिनके जो स्त्री मर गई हो, मतलब कि बीवी मर गई हो या वाइफ। और देखिए पॉलीगैमिस्ट मतलब होता है कि one who loves to do many kind of, मतलब बहुत सारी मैरिजेस करना अगर पसंद पसंद करता हो, एक बीवी नहीं, मतलब कि वो चाहता हो कि मेरी दो चार बीवियां रहें, दो चार वाइफ्स रहें, तो वो पॉलीगैमिस्ट हो जाता है। ठीक है, और अगर बात करें जो मैरिजेस को हेट करता है तो वो मिसोगैमिस्ट होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा था, इसमें क्या करना था, choose the word which best expresses the meaning of the bold word in the sentence. तो यहाँ पे ए थ्री क्वेश्चन में ग्रेटिफाई बोल्ड वर्ड है, इसमें मैं आपको बताऊंगी कौन कौन से बोल्ड वर्ड हैं, तो उनके आपको सिनोनिम्स करने हैं। ठीक है, तो सिनोनिम्स करने हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में है this will gratify some people and surprise the rest. तो ग्रेटिफाई का मतलब क्या होता है, ग्रेटिफाई मतलब होता है, देखिए सिनोनिम पूछा है, मीनिंग पूछा है, तो डिलाइट हो जाएगा, मतलब बहुत ही उल्लास, बहुत ही खुशी। तो ग्रेटिफाई मतलब होता है कि क्या होता है, बहुत ही खुशी होती है, ठीक है। सॉरो मतलब होता है दुख, एनॉय मतलब होता है परेशान करना, तो इस तरीके की चीज़ें, डिसफेज मतलब भी वही सेम होता है, बट ग्रेटिफाई का जो सिनोनिम होगा ना ये डिलाइट होगा। बाकी के ये जो सी, बी और डी ऑप्शन है वो क्या है, इसके विलोम या अपोजिट है। ओके, इसलिए ये सारे ऑप्शंस गलत हैं, ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है, Johan has always been an elusive customer. तो इल्यूजिव कस्टमर का मतलब बहुत ही रहस्यमयी ढंग का एक उनका क्या है, कस्टमर है, ठीक है। तो जोहान उसका नाम है। तो इसका ये जो इल्यूजिव कस्टमर है ना, ये आप बोल्ड समझ लीजिए, इसका आपको मतलब बताना है। तो इसका देखिए मतलब हो जाता है बैफलिंग। बैफलिंग होता है इसका मतलब, मतलब बहुत ज़्यादा रहस्यमयी है, ठीक है, इल्यूजिव है, मायावी है, ऐसा कस्टमर है कि बहुत मिस्टीरियस है, तो इसका बैफलिंग बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेरलसम मतलब होता है बिल्कुल झगड़ालू, तो ये जो ऑप्शन नंबर ए में आप देख पा रहे होंगे क्वेरलसम, इसका मतलब होता है बिल्कुल झगड़ालू टाइप का, तो झगड़ालू यहाँ पे नहीं कोई सेंस बन रहा है। तो इल्यूजिव कस्टमर मतलब होता है बिल्कुल बैफलिंग, मिस्टीरियस तरीके का कोई उनका एक कस्टमर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है, ant is believed to be the most industrious creature. जो एंट मतलब कि चींटियां होती है बहुत ही परिश्रमी जीव मानी जाती हैं। तो देखिए इंडस्ट्रियस क्रिएचर आप देख पा रहे होंगे, तो ये आपका बोल्ड वर्ड पूछा गया था यहाँ पे। तो इंडस्ट्रियस क्रिएचर का क्या हो जाएगा, डिलीजेंट, ठीक है। डिलीजेंट मतलब भी होता है बिल्कुल परिश्रमी, बहुत ही मेहनती, ठीक है। तो आपका option number C fifth number के क्वेश्चन में सही हो जाएगा। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिक्स नंबर का क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या करना है ना, ईडियम एंड फ्रेजेस दिए हुए हैं सेंटेंसेस में, उनको आपको देखना है, फाइंड आउट करना है और उसके आंसर्स करने हैं आपको ऑप्शंस के अकॉर्डिंग। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, he sold his house in the city since it was a real white elephant. तो देखिए यहाँ पे जो आपको मुहावरे या लोकोक्ति हिंदी में पढ़ते हैं तो उसी प्रकार से आता है इंग्लिश में रियल वाइट एलिफेंट, मतलब इसका होता है कि बहुत ही कॉस्टली, बहुत ही महंगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, कॉस्टली वन, मतलब कि उसने एक अपने महंगे घर को क्या कर दिया, बेच दिया, ठीक है। रियल वाइट एलिफेंट मतलब कॉस्टली वन, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, he is not worth his salt if he fails at this juncture. तो देखिए worth his salt, worth his salt का क्या मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा, मतलब अगर बात करें इसको तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, क्वाइट वर्थलेस, मतलब कि बिल्कुल बेकार इसको कहते हैं। नॉट वर्थ हिज सॉल्ट मतलब कि वो वर्थ या योग्य नहीं था, तो इसका क्या अर्थ हो जाएगा, क्वाइट वर्थलेस, बहुत ही बेकार, मतलब बहुत अच्छा नहीं होगा वो, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, नॉट वर्थ हिज सॉल्ट का मतलब होता है क्वाइट वर्थलेस, मतलब बेकार। क्वेश्चन नंबर एट पूछा था, he broke off in the middle of his story. He broke off, broke off यहाँ पे देखिए आपको बिल्कुल बोल्ड दिख रहा होगा, तो ब्रोक ऑफ का मतलब होता है स्टॉप इट सडनली, मतलब अचानक से अपनी स्टोरी सुनाते सुनाते के बीच में वो बिल्कुल अचानक से क्या हुआ, रुक गया। ओके, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था नाइन टू इलेवन क्वेश्चन में, बोल्ड वर्ड्स के क्या बताने थे, अपोजिट बताने थे। अपोजिट मतलब कि होता है विलोम शब्द।
तो क्वेश्चन नंबर नाइन पूछा था, the question he asked was so absurd. Absurd का मतलब होता है बिल्कुल ही क्या होता है, बेतुका, ठीक है। तो बेतुका होता है तो इसका क्या अर्थ हो जाएगा, रेशनल हो जाएगा। इसका जो विलोम हो जाएगा ना, रेशनल हो जाएगा। रेशनल मतलब होता है बहुत ही सेंसिबल, बहुत ही समझदार, बहुत ही इंटेलेक्चुअल टाइप का कोई क्वेश्चन अगर कर रहा है तो वो हो जाता है बहुत ही रेशनल किस्म का इंसान है वो। एब्सर्ड मतलब होता है बिल्कुल बेतुका, तो इसका अपोजिट या विलोम क्या हो जाएगा, इसका अपोजिट या विलोम हो जाएगा रेशनल, मतलब कि बहुत ही सेंसिबल, इंटेलेक्चुअल, ठीक है। तो इस काइंड ऑफ, तो ये एब्सर्ड का हो जाएगा, ये सारे क्या हो जाएंगे, सिनोनिम्स हो जाएंगे, बट जो अपोजिट अगर पूछा जाए तो ऑप्शन नंबर सी आपका रेशनल सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है कि ambiguity of thoughts can prove disastrous. Ambiguity मतलब होता है अस्पष्ट, ठीक है। एम्बिग्विटी मतलब होता है अस्पष्ट, तो इसका आपका सिनोनिम सॉरी अपोजिट विलोम क्या हो जाएगा, तो क्लैरिफाई हो जाएगा। अगर आप किसी चीज़ को क्लैरिफाई कर देते हैं, स्पष्ट कर देते हैं, तो वो क्या हो जाता है, एम्बिग्विटी नहीं रहती है उसमें, मतलब अस्पष्टता नहीं रहती है, तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। Next question number eleven, the boy found himself in a pathetic situation. Pathetic situation मतलब होता है बहुत ही दयनीय अवस्था में, बहुत ही उदासीन अवस्था में, बहुत ही दुखी अवस्था में अपने आप को पाता है एक लड़का। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, कॉमिकल। कॉमिकल मतलब होता है कि पैथेटिक का उल्टा, बिल्कुल दयनीय का उल्टा, बिल्कुल हास्यास्पद, या तो फिर आप कॉमिक्स वगैरह पढ़ते हैं या फिर कॉमेडी देखते हैं तो उसी वर्ड से बना हुआ है कॉमिकल, बिल्कुल हास्यास्पद स्थिति में जो कि दयनीय न हो। तो इसका जो पैथेटिक है, पैथेटिक का जो अपोजिट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, कॉमिकल। तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए इलेवन नंबर के क्वेश्चन में सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे देखिए ट्वेल्व और थर्टीन नंबर के क्वेश्चन में क्या बताना है, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड, मतलब कि बिल्कुल जिनका उच्चारण और स्पेलिंग क्या हो, बिल्कुल सही हो। तो देखिए यहाँ पे कमेटी की स्पेलिंग बोली गई है, तो यहाँ पे देखिए कमेटी ये गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये सही है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। कमेटी की स्पेलिंग होती है C O double M I double T double E. देखिए डबल एम होता है, डबल टी होता है, डबल ई भी होता है, तो कमेटी की स्पेलिंग आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कोलैबोरेशन। कोलैबोरेशन का स्पेलिंग आपको बिल्कुल करेक्ट चूज करना है, तो कोलैबोरेशन का स्पेलिंग हो जाएगा यहाँ पे सही, तो ऑप्शन नंबर ए कोलैबोरेशन। देखिए ये गलत है, ये भी गलत है, बिल्कुल ये गलत है और ये भी गलत है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, C O double L A B O R A T I O N. तो कोलैबोरेशन मतलब कि आपसी सहयोग से या सब लोग मिलकर अगर कोई काम करते हैं कोलैब करके, तो क्या होता है, ये बिल्कुल काम सही हो जाता है, तो वही बोलते हैं कोलैबोरेशन, सहयोग, आपसी सहयोग से, ठीक है। तो चलिए देखते हैं फिर लास्ट के दो क्वेश्चंस और फोर्टीन नंबर के क्वेश्चन देखिए इसमें क्या है।
सबसे पहले आपको फर्स्ट पार्ट ऑफ सेंटेंस दिया गया है, जैसे द लिटिल गर्ल, ये फर्स्ट पार्ट ऑफ सेंटेंस दिया गया है, is provided to you and the remaining sentences. और जो ये रिमेनिंग सेंटेंसेस आपको दिए गए ना option P Q R S में, तो आपको इसको ऑर्डर में इसको सेट करना है कि मतलब द लिटिल गर्ल के बाद ऐसा कौन सा ऑप्शन आएगा जो कि आपका सही होगा। Choose the most logical order of parts from among the given four choices to construct a correct sentence. तो आपको एक कंस्ट्रक्ट करना है एक करेक्ट सेंटेंस, मतलब कि शुद्ध वाक्य आपको बनाना है। तो देखिए द लिटिल गर्ल है, उसके बाद आप ऑप्शंस पढ़िए एक बार। पी में कह रहा है कि for the mother to leave, said to her friend, little children on their own and go to work, it was not quite right. तो द लिटिल गर्ल है, इसका देखिए यहाँ पे आपको ना द लिटिल गर्ल के बाद आपको लग, लग रहा होगा कि सेड टू हर फ्रेंड, मतलब कि छोटी लड़की ने अपने दोस्त से कहा, क्या कहा, क्या कहा, तो इसमें आपको फिर देखना होगा it was not quite right, ये बिल्कुल सही नहीं है, ये उतना सही नहीं है। द लिटिल गर्ल, फिर उसके बाद आ जाएगा सेड टू हर फ्रेंड, फिर आ जाएगा it was not quite right, उसके बाद क्या आ जाएगा आपका for the mother to leave, for the mother to leave मतलब कि माँ छोड़ देती है, लीव का मतलब छोड़ देना या त्याग देना। For the mother to leave, R का ऑप्शन क्या है, little children on their own and go to work, मतलब कि माँ, किसी भी माँ के लिए एक काम पर अगर वो जाती है, कोई भी माँ है और वो साथ ही साथ एक वर्किंग वुमन भी है, कहीं जॉब करती है, तो उस माँ के लिए ये आसान नहीं होता है कि अपने किसी छोटे बच्चे को घर पर छोड़कर जाए। ठीक है, तो एक छोटी बच्ची अपने किसी दोस्त से कहती है, एक छोटी बच्ची सेड टू हर फ्रेंड, अपने दोस्त से कहती है it was not quite right, ये बिल्कुल सही नहीं है, फॉर द मदर, मदर के लिए, एक माँ के लिए, टू लीव मतलब छोड़ना, लिटिल चिल्ड्रन अपने छोटे बच्चों को, ऑन देयर ऑन खुद पर ही, एंड गो टू वर्क और काम पर जाना। तो आपका इस हिसाब से ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। सबसे पहले आएगा क्यू, ठीक, उसके बाद क्या आएगा एस, उसके बाद आएगा पी, उसके बाद आ जाएगा आपका आर, द लिटिल गर्ल, उसके बाद आ जाएगा सेड टू हर फ्रेंड, उसके बाद आ जाएगा it was not quite right, उसके बाद आ जाएगा for the mother to leave, last में आ जाएगा little children on their own and go to work. आपको इसका मतलब भी पता चल गया कि एक माँ के लिए बिल्कुल आसान नहीं होता है कि अपने छोटे से बच्चों को घर पे छोड़कर किसी भी जॉब या काम पर जाए बाहर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी तरीके का था, इसको भी हम देख लेते हैं। Religion has been used, religion has been used, तो इसका आपको बताना है कि जो धर्म होता है उसको कैसे यूज किया जा रहा है। Both as a weapon of isolation to dull awareness about real problems like health and education etcetera and as morphia. तो देखिए जो रिलीजन है ना, इसको मॉर्फिया की तरह यूज़ किया जा रहा है या फिर लोगों में अवेयरनेस की कमी करने के लिए किया जा रहा है। आजकल आपको पता है धर्म के नाम पर कितने सारे रियॉट्स या दंगे होते हैं, तो ठीक इसी प्रकार से ये आपको एक सेंटेंस फ्रेम करना है, कंस्ट्रक्ट करना है। तो देखिए इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, पी एस क्यू आर के रूप में आप इसको कंस्ट्रक्ट करेंगे। जैसे देखिए बताती हूँ मैं आपको, रिलीजन हैज़ बीन यूज्ड, उसके बाद आप लगाएंगे both as a weapon of isolation and उसके बाद एस लगाएंगे सेकेंड नंबर पे एंड एज मॉर्फिया, मतलब कि कोई एक जैसे वेपन ऑफ आइसोलेशन, जैसे किसी को अकेला या उजाड़ने के लिए, आइसोलेट करना मतलब उजाड़ देना, एक हथियार के रूप में आजकल लोग धर्म का प्रयोग कर रहे हैं और एक मॉर्फिया के रूप में आजकल लोग धर्म का प्रयोग करते हैं। तो वेपन ऑफ आइसोलेशन और मॉर्फिया बोथ, दोनों तरीके से लोग इस्तेमाल कर रहे हैं to dull awareness, okay, about real problems like health and education etcetera. तो आपका देखिए यहाँ पे क्यों वाला फिर आ जाएगा टू डल अवेयरनेस, मतलब लोगों में अशांति फैलाने के लिए, लोगों में जो अवेयरनेस है किसी भी चीज़ को लेकर जागरूक होने की, उसको डल करने के लिए, उसको मंद करने के लिए, मध्यम करने के लिए। अबाउट रियल प्रॉब्लम्स, जो भी मतलब समाज में इतनी सारी प्रॉब्लम्स हैं हमारे इंडिया में भी, लेकिन आजकल लोग क्या कर रहे हैं, रिलीजन मतलब धर्म के नाम पे लोग खिलवाड़ किए जा रहे हैं दूसरों के इमोशंस के साथ, भावनाओं के साथ। जैसे हमारे समाज में हेल्थ और एजुकेशन जैसी बहुत सारी रियल प्रॉब्लम्स एग्जिस्ट करती हैं हमारे सोसाइटी में, बट इन पर लोगों का ध्यान नहीं जा रहा है। क्या ध्यान जा रहा है कि हमारा धर्म, हमारा भगवा रंग, हमारा क्या, हमारा इस्लाम धर्म, हमारा ईसाई और जी जितने भी धर्म हैं सब क्या है, अपने अपने धर्म के प्रति कट्टर होते जा रहे हैं। बाय गॉड, बाय गॉड मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया ना, कट्टर की इंग्लिश होती है बाय गॉड। तो उसी प्रकार से आपने फ्रेम किया कि इसको पी एस क्यू आर के फॉर्म में इसको फ्रेम कर सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। सबसे पहले बोलेंगे रिलीजन हैज़ बीन यूज्ड, फिर both as a weapon of isolation, फिर बोलेंगे and as morphia to dull awareness about real problems like health and education etcetera. तो इस तरीके से आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आई होप आपको ये सारा कुछ समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching this. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन अपना खूब सारा ध्यान रखिए।